Hi everyone and welcome to educaptain. So यार फाइनली आज आपके CUET के फॉर्म फिलिंग की लास्ट डेट है। अगर अभी भी आपने CUET का फॉर्म फिल नहीं किया है तो आज रात को आप जो है नौ बज के पचास मिनट तक फॉर्म फिल कर सकते हो। मैं आपको पर्सनली एक चीज़ कहूँगा कि भाई नौ पचास तक का वेट मत करना, शाम को पाँच बजे से पहले पहले आप फॉर्म फिल कर दीजिएगा, क्योंकि होता क्या है एंड टाइम पे वेबसाइट पे बहुत ही ज़्यादा लोड आ जाता है, पेजेस नहीं खुलते हैं, और हो सकता है कि आप अगर एंड टाइम पे, अ, जो है अपना फॉर्म फिल करोगे तो आपकी पेमेंट्स का भी बहुत इशू आपको देखने को मिल सकता है। तो अभी आपके पास अच्छा खासा टाइम है, आप कायदे से अपना फॉर्म फिल कर दो। और फॉर्म भी थोड़ा सा बड़ा है आपका, उसमें थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा, आपको जो है आराम से 45 मिनट, आधा घंटा से लेके 45 मिनट तक आराम से लग जाएगा। और अगर आपको नहीं पता है कि CUET क्या है, तो भाई अगर आप ड्रीम कॉलेज, अपने कॉलेज में पढ़ने का सपना रखते हो, सेंट्रल यूनिवर्सिटी में अगर आप पढ़ने का सपना रखते हो, तो सेंट्रल यूनिवर्सिटी में आप तभी एडमिशन ले सकते हो जब आप CUET का एग्जाम दोगे। अब सेंट्रल यूनिवर्सिटी के अंदर आपकी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी भी आती है, आपकी दिल्ली यूनिवर्सिटी भी आती है, आपकी सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा भी आती है, आईपी यूनिवर्सिटी भी आती है, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ जो है अब इसके अंदर आने लगी हैं। हालाँकि आईपी अपना अलग से भी पेपर जो है वो लेने वाला है। अगर आपको नहीं पता है कि CUET का फॉर्म कैसे फिल करना है तो आपको आना है educaptain के फॉर्म, आप, आप ऐसे लिख देना यहाँ पे ये CUET करके ऐसे सर्च कर लेना, educaptain CUET form filling, ये सबसे पहली वीडियो जो आपको दिख रही है, आप इस पर कर दीजिएगा भाई क्लिक।
मेरे साथ अक्सर ऐसा होता।
यहाँ पे आप कायदे से देख सकते हो मैंने प्रॉपर स्टेप बाय स्टेप आपको कैसे आगे बढ़ना है, गूगल से मतलब बिल्कुल स्टार्टिंग से आपको फॉर्म को कैसे फिल करना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, कैसे उनके ऊपर सिग्नेचर करना है, पीडीएफ के अंदर कैसे अपलोड करना है, रीसाइज कैसे करना है। रीसाइज करने में बच्चों को बड़ी दिक्कत आती है। जो साइज आप देख रहे हो ना यहाँ पे, यहाँ पे बताया कि स्कैन फोटो जो सिग्नेचर है आपके जेपीजी फॉर्मेट के अंदर होना चाहिए और 200 केबी तक के, 100 से, अ, 10 से 200 केबी तक के बीच में ऐसे होना चाहिए। ये साइज भी कैसे आपको बनाना है, कैसे परफेक्ट इमेजेस उसके अंदर डालनी है जिससे कि आपका फॉर्म जो है वो, वो ख़राब ना हो, तो वो प्रॉपर मैंने इसके अंदर सारी चीज़ें बताई हुई है। इस वीडियो को आप देख सकते हो। और उसके बाद भाई अपनी तैयारी अब आप कायदे से शुरू कर दो। आप अपने बोर्ड से जो है ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट जो है अब आप फ्री हो ही जाओगे। अपने CUET की तैयारी जो है वो कायदे से शुरू कर दो, क्योंकि आपको यहाँ पे आप डेट देख रहे हो मेरे भाई, यहाँ पे इन्होंने जो आपको डेट दी है आपको जो है ये, अ, आपकी करेक्शन विंडो जो है 1 अप्रैल से लेके, अ, 3 अप्रैल तक आपकी करेक्शन विंडो आ जाएगी। देन उसके बाद 30 अप्रैल तक महीने के एंड आते आते तो आपको आपकी सिटी भी अलॉट हो जाएगी, किस सिटी के अंदर आपका एग्जाम होने वाला है। मतलब अगर आपको ऐसा लग रहा है ना कि लास्ट, लास्ट ईयर अगर आप अपने किसी सीनियर से बात करके देखोगे तो वो बताएँगे आपको कि भाई उनके टाइम पे कितना ज़्यादा केओटिक सिचुएशन थी, बट अब ऐसा नहीं होने वाला है। आपके टाइम पे बिल्कुल सारी चीज़ें ऑन टाइम होगी, क्योंकि एक महीने पहले ही, एग्जाम के एक महीने पहले ही वो आपको जो है सिटी तक भी बता देंगे। 20 मई को आपका एग्जाम है, ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट आपके पास जो है 20-22 दिन का आपके पास टाइम रहेगा यहाँ पे। तो आई होप आपको क्लैरिटी मिली होगी। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, अगर आपने फॉर्म फिल नहीं किया है तो कायदे से भी कर दीजिए, एंड मूवमेंट तक उसको मत छोड़ना क्योंकि फॉर्म आपका लंबा है। मिलता है ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो के लिए। CUET से रिलेटेड जितनी भी मेजर अपडेट्स हैं इसी चैनल पे आती रहती है, कैसे आपको पढ़ाई करना है, कैसे आपको CUET के लिए तैयारी करनी है, वो सारी चीज़ें इसी चैनल पे आपको मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करके रखी, रख लीजिएगा और बहुत ही जल्दी शानदार कोर्स के साथ आ रहे हैं जिसके अंदर आपको मनी बैक गारंटी तक भी मिलने वाली है। सो, मिलता है इसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाजत। Till then bye bye and take care.